दोस्तों नमस्कार, मैं दीपक अभियंता और आप लोग को स्वागत करते हैं ABHIYANTA CLASSES YouTube channel पर। दोस्त, जैसा कि आप लोग को पता है कि बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन की तरफ से जूनियर इंजीनियर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का पोस्ट आया है, जिसमें कि यहाँ पर काउंसलिंग हो गई है, रिजल्ट आ गया है, काउंसलिंग हो गया है, लेकिन मेरिट लिस्ट आना बाकी है। जैसा कि आप सबको पता है कि मैं अपने चैनल पर लगभग सैकड़ों वीडियो बना चुका हूं बिहार तकनीकी सेवा आयोग की तरफ से, जो जूनियर इंजीनियर के उससे रिलेटेड सैकड़ों वीडियो बना चुका हूं और उस मुकाम पर हम लोग पहुंच चुके हैं जहां पर आपको रिजल्ट का वेट है, मेरिट लिस्ट का वेट है, लेकिन रिजल्ट आने में क्यों देर हो रहा है ये आप लोग को पता नहीं होगा। जूनियर इंजीनियर के Final Merit List आने में देर हो रहा है ये पता किसी को नहीं है, शायद आप लोग कुछ लोग को पता होगा और काफ़ी लोग को यहाँ पर पता नहीं होगा। लेकिन मैं इस वीडियो में काफ़ी अच्छे तरीके से चर्चा करूँगा, एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट पर बात भी करूँगा। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली ऐसे ही नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्त, आप सबको बता दूं कि BTSC JE, JE का जो फाइनल रिजल्ट ना आने का सबसे बड़ा कारण है, यहाँ पर एक बहुत बड़ा पेच फंस चुका है, जेई पर एक बहुत बड़ा आपदा आ चुका है। जैसा कि आप सब, सब लोग अवगत होंगे, कुछ यूट्यूब चैनल के द्वारा बताया जा चुका है, ग्रुप टेलीग्राम व्हाट्सएप में आप लोग को पता होगा। जैसा कि एक केस फाइल हो चुका है और उसमें बताया गया था यहाँ पर बारह तीन, बारह मार्च 2021 को हाई कोर्ट में इसका क्या करना था, काउंटर एफिडेविट जमा करना था, सुनवाई था, लेकिन बीटीएससी के द्वारा काउंटर एफिडेविट जमा नहीं कराया गया है, सो यहाँ पर डेट को टाल दिया गया है और 9 अप्रैल को यहाँ पर, 9 अप्रैल को फिर से सुनवाई होने वाला है और 9 अप्रैल से पहले बीटीएससी से काउंटर एफिडेविट मांगा गया है विभाग के द्वारा। अगर 9 अप्रैल से पहले बीटीएससी यानी बिहार तकनीकी सेवा आयोग हाई कोर्ट को काउंटर एफिडेविट जमा नहीं करता है तो बीटीएससी पर लग जाएगा स्टे, और स्टे, स्टे लगने के बाद आपको साल से डेढ़ साल वैकेंसी पर हो, हो जाएगा डिले। 100% मैं आपको कह रहा हूँ, हो जाएगा डिले। जैसा कि आप सबको पता होगा कि पीआरडी में इसी तरह से हुआ था, पीआरडी का, पीआरडी पर स्टे लग गया था और उसमें लगभग एक साल, अ, रुकावट आ गई थी, एक साल कोई, अ, कुछ नहीं किया गया था, एक साल तक सब लोग वेट किए थे। तो इसी तरह यहाँ पर होने जा रहा है फ्रेंड्स। तो आप लोग को एक, अ, बात बताना चाहूँगा कि कैसे इसको सुलझा पाएंगे हम लोग। आप लोग के सामने यहाँ पर जो, अ, जो स्टूडेंट है या फिर बिहार का स्टूडेंट हो, प्राइवेट स्टूडेंट हो या अदर स्टूडेंट हो, सब लोग मिल करके उस केस को डिस्पोज करने के लिए जो 9 अप्रैल को, 9 अप्रैल को सुनवाई है, काउंटर एफिडेविट जमा करने उसके पहले की, करना है बीटीएससी को, उससे पहले यहाँ पर क्या किया जा रहा है, सभी छात्र मिलकर यहाँ को उस केस को डिस्पोज कराया जाएगा। हायर वकील रखकर, हायर वकील रखकर यहाँ पर केस को डिस्पोज करा दिया जाएगा और रिजल्ट को जल्द जारी करने की मांग की जाएगी। जल्द जारी करवा दिया जाएगा रिजल्ट। रिजल्ट तैयार हो चुका, रिजल्ट तैयार हो चुका है। जैसा कि आप सबको पता है कि मैंने पहले ही बता दिया हूं कि इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का रिजल्ट तैयार हो चुका है, सिविल पर थोड़ा बहुत काम रह गया है, सो काम चल रहा है। तो रिजल्ट जो है तैयार हो चुका है। बस अगर 9 अप्रैल से पहले काउंटर एफिडेविट जमा हो जाता है तो रिजल्ट आएगा, नहीं जमा होता है तो स्टे लग जाएगा। लेकिन उस केस को डिस्पोज कराने के लिए यहाँ पर बड़ी मुहिम चलाया जा रहा है। जैसा कि आप सबको पता है कि 2019 के एक अलग ग्रुप बनाए हैं, उनका अध्यक्ष लीडर अलग है, और दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार उन्नीस से पहले यानी 18 17 ये सब का लीडर अलग है, वो सब का नेतृत्व अलग कर रहे हैं और 2019 का अलग कर रहे हैं। वो लोग, वो लोग क्या कर रहे हैं, सबसे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कुछ सहायता राशि कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और उसको इसलिए ताकि हायर वकील रख करके यहाँ पर केस को डिस्पोज कराया जा रहा है। लगभग छः लाख, लगभग छः लाख रुपए का ज़रूरत है और जैसे ही ये हो जाएगा पूरा केस डिस्पोज हो जाएगा, फाइनली यहाँ पर आपका BTSC JE mechanical civil electrical result जल्द से प्रकाशित कर दिया जाएगा। तो आप सबको मैं बता दूं कि यहाँ पर एक हज़ार रुपया मिनिमम, एक हज़ार रुपया मिनिमम रखा गया है और आपको एक हज़ार रुपया देना है तो आप BTSC JE में जॉब कर पाएंगे। हालांकि कल ही हमको सूचना मिल चुका था, मैं भी एक हज़ार रुपया दे दिया हूँ। मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, मतलब बीटीएससी का एक मैं स्टूडेंट हूँ, छात्र हूँ, ठीक है, कैंडिडेट हूँ, तो मैं भी एक हज़ार रुपया अपना दे दिया हूँ। लेकिन कल भी टाइम ना मिलने के कारण मैं वीडियो नहीं बना पाया, इसलिए काफ़ी लोग यहाँ पर एक एक हज़ार रुपया दे दिए हैं, किसी ने दो हज़ार भी रुपया दिया है, हमने देखा है। मेरे पास काफ़ी सारे स्क्रीनशॉट आए हैं टेलीग्राम के माध्यम से और व्हाट्सएप के माध्यम से बहुत सारे स्क्रीनशॉट आए हैं मेरे पास। तो सब लोग यहाँ पर आप सबको बता दूं कि अपने लीडर के पास, अपने लीडर के पास यहाँ पर आपको क्या करना है, जमा करना है एक हज़ार रुपया, मिनिमम एक हज़ार रुपया। आपसे जितना बन सके आप कर सकते हैं, दो हज़ार, पाँच सौ, पाँच सौ नहीं, मिनिमम एक हज़ार कीजिए, ताकि मैं बता दिया कि कितना लगभग छः लाख रुपए की ज़रूरत है। अगर आप अमीन में भी काम कर रहे हैं, अगर अमीन पद पर भी आप काम कर रहे हैं तो आपको ये काम करना ज़रूरी है, ताकि कल ही के विधानसभा में आप सुने होंगे कि अमीन का जो संविदा पर भर्ती कराया गया है उसमें ऐसा कुछ प्रावधान नहीं है कि आपको नियमित किया जाएगा। आज के पेपर में भी आप देख सकते हैं। तो आपको परमानेंट नहीं किया जाएगा, ये बिल्कुल ऐसा प्रावधान नहीं है। तो आप कुछ दिन काम करेंगे अमीन में, उसके बाद आपको बिल्कुल हटा दिया जाएगा। तो आप अपने भविष्य के लिए सोच लीजिए और बीटीएससी को लेकर रहना है तो लेकर रहना है, समझे। और यहाँ पर आप सबको बता दूं कि एक हज़ार रुपया कैसे जमा करना है, थोड़ा सा वीडियो को देख लीजिएगा ध्यान से। अगर आप 2018 से पहले का कैंडिडेट है तो आपको लीडर नेतृत्व कर रहे हैं। अगर आप 2019 का कैंडिडेट हैं तो उसके लिए मैं बता देता हूँ, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट नंबर, होल्डर नेम और यहाँ पर आईएफएससी कोड दिया गया। इस अकाउंट में डायरेक्ट डालना है। अगर आपके, अगर आप बिहार पॉलिटेक्निक कॉलेज से हैं तो आपका हर कॉलेज का एक लीडर अलग होगा, हर कॉलेज का एक लीडर होगा। सिविल ब्रांच के लिए बता रहा हूँ। अगर मैं आपको कहता हूँ कि सिविल ब्रांच से कैंडिडेट आप हैं तो आपका लीडर हैं, अलग एक लीडर होगा हर कॉलेज से, बिहार से हर कॉलेज का एक लीडर है। अगर आप किसी कॉलेज के लीडर नहीं हैं, अगर आपके कॉलेज का कोई लीडर नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, तो डायरेक्ट इस अकाउंट नंबर में आप डायरेक्टली यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। नीचे थोड़ा सा स्लाइड करेंगे तो आपको फ़ोन पे, गूगल पे का नंबर भी मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। 2019 का जो लीडरिंग कर रहे हैं यहाँ पर डीके सिन्हानिया, डीके सिन्हानिया कर रहे हैं। डीके सिन्हानिया के नेतृत्व में आप ये कर सकते हैं लीडर आप 2019 कैंडिडेट के लिए। 2019 से ऊपर जैसे 18-17 वाले हैं वो लोग भी अलग कर रहे हैं, उसका भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप सबको बता दूँ कि ये जो है आप कर सकते हैं, मिनिमम एक हज़ार रुपया आपको पेमेंट करना है। बहुत सारे कैंडिडेट लोग कर चुके हैं, जो लोग कर चुके हैं कमेंट करके बताएं कि हम कितना किए हैं, कमेंट में आप कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। कमेंट में आप कर सकते हैं कि मैं इतना रुपया कंट्रीब्यूट किया हूँ, सहायता प्रदान किया हूँ, तो आप ऐसा कर सकते हैं। अगर आप 2018 और 18 से पहले का कैंडिडेट है तो आप इस, इस नंबर पे आप कर सकते हैं। ये अकाउंट नंबर है, यहाँ पर रजनीश कुमार शेखपुरा से हैं, आपका नेतृत्व कर रहे हैं, यहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हैं। और आपको एस टी ए हटाने के लिए, मतलब केस को डिस्पोज करने के लिए सीधा सीधा डायरेक्टली यहाँ पर हायर वकील रखकर ये लोग कर रहे हैं और फाइनली डिस्पोज हो जाएगा। और 9 अप्रैल से पहले आपका सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का रिजल्ट शामिल हो जाएगा और आप लोग यहाँ पर क्या कर पाएंगे, आप जॉब कर पाएंगे BTSC JE में। अगर जेई का सपना देखते हो तो ऐसा करना पड़ेगा, अगर नहीं करते हैं तो आप अपना जिम्मेदार रह सकते हैं। जैसा कि मैंने शुरू से ही अपना कंट्रोल करते आ रहा हूँ BTSC JE पर, आप सबको सारा चीज़ बताता हूँ क्या कब करना है, कब धरना प्रदर्शन करना है, कब क्या करना है, सारा चीज़ मैं मैं बताते आया हूँ, सारा जानकारी देते आया हूँ। इसलिए मैं सोचा कि आप सबको लिए ये बता दूँ। काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पर पेमेंट कर चुके हैं और काफ़ी लोग पेमेंट नहीं कर पाए हैं, इसलिए जल्द से जल्द आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर, अगर आपके, अगर आप बिहार से अदर हैं तो भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप बिहार ही के हैं लेकिन प्राइवेट कॉलेज से हैं तो भी आप पेमेंट कर सकते हैं, चूँकि एक हज़ार कोई ज़्यादा मायने नहीं रखता है।
एक हज़ार कोई ज़्यादा मायने नहीं है। एक हज़ार अगर आप आज दे देते हैं, अगर आपकी जॉब लग जाती है तो इतना एक हज़ार लाखों एक हज़ार रुपया कमा लेंगे, ठीक है। ऐसा कुछ आप कर सकते हैं। लेकिन अगर स्टे लग जाती है, साल दो साल के लिए वैकेंसी रुक जाती है, तो साल एक साल के लिए अगर आप कर, एक साल के लिए अगर आप जोड़ते हैं तो आपका सैलरी एक साल में कितना हो जाएगा, बहुत सैलरी को कर लीजिए, मिनिमम बारह गुने पचास हज़ार कर लीजिए तो लगभग बहुत सैलरी हो जाता है आपको, पाँच छः लाख रुपया हो जाता है। इसलिए आप लोग क्या कर सकते हैं, कम से कम एक हज़ार रुपया आप देने की उम्मीद करेंगे। हम उम्मीद करता हूँ आप ज़रूर देंगे। किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। जो लोग अभी तक पेमेंट नहीं किए हैं, जल्द से जल्द पेमेंट कीजिए और जल्द से जल्द इसको, आज उन्नीस तारीख है, बस एक से दो दिन में वहाँ पर आपको सारा प्रक्रिया करा लिया जाएगा और जल्द से केस को डिस्पोज किया जाने की यहाँ पर तैयारी चल रही है। दोस्त, उम्मीद करता हूँ वीडियो को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। किसी प्रकार का आपको दिक्कत है, कमेंट, किसी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।